और गांधी जी ने तो कहा था कि भारत में जो भारत के गांव है वही तो बसते हैं, ओरिजिनल आत्मा कहाँ है? देश का जो हार्ट, इंडिया का जो हार्ट है, दिल है, वो कहाँ है? विलेजेस में है। भारत के साढ़े छः सात लाख जो गांव हैं, वो उसी गांव से तो ये पूरा देश और सिस्टम चल रहा है। अभी भी मात्र इकतीस परसेंट कुछ आसपास शहर में लोग रहते हैं। रहते हैं कि नहीं रहते? अठहत्तर उनासी परसेंट लोग कहाँ रहते हैं? अठहत्तर नहीं, अड़सठ परसेंट के आसपास, उनहत्तर परसेंट के आसपास लोग कहाँ रहते हैं? सिक्सटी एट परसेंट लोग गाँव में रहते हैं। तो क्या एक क्रम बड़ी, बहुत बड़ी बात है? इतने बड़े बड़े महानगर हैं, दिल्ली भारत का सबसे बड़ा महानगर मुंबई है, दिल्ली है, कोलकाता है, चेन्नई है, इन बेंगलुरु है, अहमदाबाद है, ये सब मेट्रोपॉलिटन है, टॉप क्लास के, जिनकी आबादी दुनिया में, इंडिया में सबसे ज़्यादा है। उन तमाम आबादियों के और बड़े पचास जो भारत के दो हज़ार ग्यारह में पचास जो लिस्ट बना हुआ है, फिफ्टी लिस्ट जो हैं, जो जिनकी आबादी दस लाख बीस लाख ज़्यादा है, उन सबको भी जोड़ दो, सबको पूरे इंडिया में, तब भी गांव के सामने कोई है? इस हिंदुस्तान का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है, जहां सबसे ज़्यादा लोग गांव में रहते हैं। दूसरे नंबर की आबादी महाराष्ट्र की है उत्तर प्रदेश के बाद। ये सब बोल रहा हूं, एक एक लाइन इसको नोट करना डेमोग्राफिक पॉलिसी में। और दो नंबर, दूसरे नंबर पे यू महाराष्ट्र है, जहां सबसे ज़्यादा गांव में लोग रहते हैं। जबकि महाराष्ट्र में मुंबई, मुंबई अपने आप में एक बड़ा सा शहर है, दो करोड़ लोग तो वहीं रहते हैं। रहते हैं कि नहीं रहते? तो नंबर वन उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और तीन नंबर पे बिहार। बिहार के एक दो शहरों को छोड़ दें, पटना जैसे शहर को छोड़ें और गया को छोड़ दें, भागलपुर, मुजफ्फरपुर को छोड़ दें, तो सब छोटे ही शहर हैं। तब भी लोग कहाँ रहते हैं? गाँव में ही रहते हैं। झारखंड को देखो, झारखंड में ज़्यादा शहरीकृत स्थिति है। यहाँ लोग ज़्यादा धनबाद, बोकारो, रांची, जमशेदपुर, दुमका, देवघर जैसे कुछ शहर हैं जो बड़े शहर हैं, वो ये सब थोड़े बड़े हैं। लेकिन अगर फिर भी देखें तो लोग कहाँ रहते हैं? जंगलों में, गाँवों में। आदिवासी ट्राइबल्स बेल्ट कहाँ रहता है इंडिया में सबसे ज़्यादा? जंगल एरिया में रहता है ना। तो फिर पंचायती राज की बात क्यों नहीं होगी? इसलिए यूपीएससी ने दस सालों में सबसे ज़्यादा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पीआरआई पे बात किया है। और पीआरआई के बगैर क्वेश्चन पूरा नहीं होगा। जाके यूपीएससी मेंस का पिछले साल का पेपर सब देख लेना, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, हिट करता है, हिट। तो मैंने कहा कि आज हम इस पे हिट करेंगे। क्या?